में जो बहुत सारी वैकेंसी निकली हुई है, उसमें हम stenographer Grade-3 की जो वैकेंसी है उसका डिटेल्ड एनालिसिस करने वाले हैं। तो आप देख सकते हैं Stenographer Grade-3 की जो वैकेंसी है वो इलाहाबाद हाई कोर्ट द्वारा निकाली गई है। जो ये वैकेंसी है इसमें apply करने की जो प्रारंभ तिथि है तीन अक्टूबर, तीस अक्टूबर 2022 से लेकर तेरह नवंबर 2022 तक है। और जो फ़ीस पेमेंट की जो लास्ट डेट है वो चौदह नवंबर 2022 तक रखी गई है। जो फ़ीस है वो Stenographer Grade 2 के थर्ड के लिए जनरल, ई डब्ल्यू एस और ओ बी सी कैटेगरी के लोगों के लिए एक हज़ार रखी गई है और एस सी एस टी के लिए जो कि सिर्फ यूपी के हों उनको आठ सौ रखी गई है। अगर आप दूसरे राज्य के हैं तो आप यहाँ पे जनरल कैटेगरी में ट्रीट किए जाएंगे और आपकी जो फ़ीस लगेगी वो एक हज़ार रुपये लगेगी। जो संशोधन की जो लास्ट डेट है वो सोलह नवंबर 2022 है। अगर आपने फॉर्म भरते समय कोई मिस्टेक कर दी है तो आप उसको पंद्रह और से लेके सोलह नवंबर के बीच में उसको संशोधन करके सही कर सकते हैं। जो एडमिट कार्ड डाउनलोड करने की जो डेट है वो आपको बाद में इन्फॉर्म कर दी जाएगी। वो आपको ऑनलाइन, ऑनलाइन मोड से ही डाउनलोड करना होगा, जिसके लिए आप हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर सकते हैं और नीचे जो बेल आइकन का बटन है उसको दबा सकते हैं, जिससे कि आपको फर्दर नोटिफिकेशंस प्रोवाइड करा दी जाए कि कब आपका एडमिट कार्ड आ गया है और आप उसे डाउनलोड कर सकते हैं। मोड ऑफ एग्जामिनेशन जो होगा इसमें ऑफलाइन एग्ज़ाम होगा और O M R based exam होगा और जो स्टेज टू होगा उसमें आपका शॉर्ट हैंड का और स्टेनो का टेस्ट होगा। तो इसमें दो स्टेजेस होंगी, स्टेज वन और स्टेज टू, जिसमें फर्स्ट स्टेज में आपका ऑनलाइन एग्ज़ाम होगा और, अ, ऑफलाइन एग्ज़ाम होगा ओ एम आर बेस्ड, और सेकंड स्टेज में आपका कंप्यूटर टाइपिंग टेस्ट होगा और स्टेनो के लिए टेस्ट होगा। तो जो लोग भी इसमें इंटरेस्टेड हैं वो इसमें apply कर सकते हैं। अब एजुकेशन क्वालिफिकेशन पे हम जाते हैं तो आप देख सकते हैं जो नंबर ऑफ वैकेंसीज़ हैं ये एक वन वन एट सिक्स है, मतलब one thousand one hundred eighty six vacancies हैं। इसमें जो पेमेंट रखा गया पाँच हज़ार दो सौ रुपये से लेके बीस हज़ार दो सौ रुपये और अट्ठाईस सौ का इसमें पे बैंड रखा गया है। तो आप इसमें देख सकते हैं बहुत अच्छी वैकेंसी है वन वन एट सिक्स। और इसमें आपका जो क्वालिफिकेशन है वो आपके पास होना चाहिए ग्रेजुएशन विद डिप्लोमा और certification in stenography with a speed of eighty word प्रति minute in shorthand and thirty word प्रति minute in typing both in Hindi with triple C certificate. तो जो लोग भी इसमें इंटरेस्टेड हैं वो लोग इसमें apply कर सकते हैं। इसमें अगर आपने स्टेनोग्राफी से आईटीआई किया हुआ है तब भी आप इसमें एलिजिबल हैं। आपके पास अगर ग्रेजुएशन है और आईटीआई से अगर स्टेनो है तो आप इसमें apply कर सकते हैं। ये आपके लिए बहुत अच्छी वैकेंसी है, तो इसमें आईटीआई वाले बच्चे भी apply कर सकते हैं। फॉर इंग्लिश स्टेनो आपके पास ग्रेजुएशन होना चाहिए और आपके पास डिप्लोमा और सर्टिफिकेशन स्टेनो होना चाहिए, हंड्रेड वर्ड प्रति मिनट इन शॉर्ट हैंड होना चाहिए, चालीस वर्ड प्रति minute in typing in both English and Hindi और ट्रिपल सी डिप्लोमा होना चाहिए और पच्चीस और तीस वर्ड प्रति मिनट हिंदी इंग्लिश में आपकी टाइपिंग स्पीड होनी चाहिए कंप्यूटर में, और ये दोनों में ही कंपलसरी है। तो ऐसे जो भी बच्चे हैं जो ग्रेजुएशन है और आईटीआई हैं स्टेनो में, वो लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो ये आपके लिए एक बेस्ट अपॉर्चुनिटी है। आप देख सकते हैं इसमें वैकेंसीज भी बहुत ज़्यादा है, one one eight six vacancies हैं इसमें। जो रिजर्वेशन है वो इक्कीस परसेंट है एससी के लिए, एसटी के लिए दो परसेंट, सत्ताईस परसेंट ओ बी सी, दस परसेंट ई डब्ल्यू एस के लिए और जनरल के लिए इसमें वुमेंस कैटेगरी के लिए जो हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन है वो बीस परसेंट है, फ्रीडम फाइटर के लिए दो परसेंट, एक्स सर्विसमैन के लिए पाँच परसेंट, फिजिकल हैंडीकैप के लिए तीन परसेंट और स्पोर्ट्स के लिए एक परसेंट। जो लोग इंटरेस्टेड हैं इसमें अप्लाई कर सकते हैं और आप इस वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कर सकते हैं जिससे कि आप मिस ना हो। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आप देख सकते हैं, जो आप अगर आप के पास हिंदी स्टेनो में आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आपके पास ग्रेजुएशन होना चाहिए, डिप्लोमा और सर्टिफिकेट इन स्टेनो होना चाहिए। आप आईटीआई वाले हैं तब भी आप अप्लाई कर सकते हैं। अस्सी वर्ड प्रति मिनट इन शॉर्ट हैंड होना चाहिए आपका और तीस वर्ड प्रति minute in both Hindi and English में आपकी टाइपिंग होनी चाहिए। ट्रिपल सी आपके पास होना चाहिए और पच्चीस वर्ड प्रति मिनट हिंदी में टाइपिंग होनी चाहिए, तीस वर्ड प्रति मिनट आपकी इंग्लिश में टाइपिंग होनी चाहिए। इंग्लिश में भी आपका सेम है, बस आपके पास स्टेनो इंग्लिश में होना चाहिए। प्रेफरेंस दिया जाएगा जो टेरिटोरियल आर्मी में जॉब कर रहे हैं, चुके हैं दो साल, और या आपके पास एनसीसी का सर्टिफिकेट है। जो आयु सीमा रखी गई है वो अट्ठारह साल से चालीस साल तक रखी गई है, जिसकी गणना एक जुलाई 2022 से होगी। अगर आप 2 जुलाई 1982 से पहले बॉर्न हैं तब भी आप फॉर्म नहीं भर सकते, और अगर आप 1 जुलाई 2004 के बाद बॉर्न हुए तब भी आप फॉर्म नहीं भर सकते। इन दोनों डेट्स के मध्य में अगर आप आते हैं तो आप भर सकते हैं फॉर्म। जो आयु में छूट दी गई है पाँच वर्ष की ओबीसी, एससी और एसटी में दी गई है, और जो स्पोर्ट्स पर्सन है उनके लिए पाँच साल की छूट दी गई है, एक्स सर्विसमैन को तीन साल की छूट दी गई है, फिजिकली हैंडीकैप को पंद्रह साल की दी गई है और एक्स सर्विसमैन को तीन साल की दी गई है। तो जो लोग भी इसमें इंटरेस्टेड हैं वो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिससे आपको फर्दर नोटिफिकेशंस इससे रिलेटेड प्रोवाइड करा जा सकें। स्टेज वन में जो आपका है रिटन एग्ज़ाम होगा, जिसमें नब्बे मिनट का एग्ज़ाम होगा, सौ क्वेश्चंस आएंगे और हर क्वेश्चन एक नंबर का होगा, जिसमें आपका सेक्शन ए होगा उसमें हिंदी होगा, सेक्शन बी में इंग्लिश होगा, सेक्शन सी में जनरल स्टडीज़ होगा, सेक्शन डी में आपका मैथमेटिक्स होगा। स्टेज थर्ड जो आपका है उसमें आपका स्टेज थर्ड में पार्ट ए जो होगा उसमें हिंदी और इंग्लिश टाइपिंग होगी, उसमें 25 वर्ड प्रति मिनट फॉर हिंदी एंड 30 वर्ड प्रति मिनट फॉर इंग्लिश टाइपिंग होगी ऑन कंप्यूटर। तो आप इसमें देख सकते हैं जो आपकी जो स्टेज सेकंड होगा उसमें टाइपिंग टेस्ट होगा आपका, 25 वर्ड प्रति मिनट आपको हिंदी टाइपिंग करना होगा, 30 वर्ड प्रति मिनट आपका इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट होगा, जिसका आपका जो मार्क्स रखा जाएगा वो 25 मार्क्स इन हिंदी एंड 25 मार्क्स फॉर इंग्लिश रखा जाएगा। स्टेज सेकंड का ही जो पार्ट बी होगा उसमें आपका स्टेनोग्राफी का टेस्ट होगा, जिसमें आपको 80 वर्ड प्रति मिनट लिखने होंगे शॉर्ट हैंड में हिंदी में और 30 वर्ड प्रति minute in typing in Hindi on computer. ये आपको 50 नंबर का होगा। फॉर इंग्लिश स्टेनो के लिए 100 वर्ड प्रति minute in short hand in English and 40 word प्रति minute in typing in English on computer होगा 50 मिनट्स के लिए। तो आप इसमें अगर इंटरेस्टेड हैं तो आप इसमें apply कर सकते हैं। There shall be no negative mark. जो आपका स्टेज वन होगा उसमें किसी प्रकार की कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी। जो क्वेश्चन पेपर होगा स्टेज वन का वो आपका इंग्लिश और हिंदी दोनों लैंग्वेज में होगा। स्टेज सेकंड में आपको पार्ट ए और पार्ट बी में दोनों में जो दोनों एग्ज़ाम होंगे वो एक ही दिन में आपके कंडक्ट कराए जाएंगे। जो आपका 25 नंबर का जो टाइपिंग टेस्ट होगा उसमें आपको मिनिमम 10 नंबर इसमें लाने होंगे। अगर आप 10 नंबर से कम लाते हैं तो आपको शॉर्टलिस्ट नहीं किया जाएगा। दस जो सिलेक्शन प्रोसेस होगा उसमें जो पहला होगा पेपर आपका स्टेज वन जो ओ एम आर बेस्ड होगा उसमें आपको क्वालिफाई करना होगा और उस पर आपकी मेरिट बनाई जाएगी और एक सीट के सापेक्ष पांच बच्चों को एग्ज़ाम के लिए बुलाया जाएगा। तो जो भी लोग इसमें क्वालिफाई कर जाएंगे उन्हीं को स्टेज टू देने के लिए मिलेगा। और स्टेज टू में दोनों स्टेज वन स्टेज टू में जो पार्ट ए और पार्ट बी हैं दोनों आपके एग्ज़ाम होंगे। जो आपका फाइनल सिलेक्शन होगा तो वो आपकी मेरिट बनाई जाएगी फर्स्ट और सेकंड दोनों को मिला के, और जो आपका सेकंड स्टेज होगा उसकी उसमें भी जो आपके दो पार्ट्स होंगे पार्ट ए और पार्ट बी दोनों का ही आपका मेरिट होगा। जो फाइनल आपका सिलेक्शन बनेगी दोनों स्टेज वन और स्टेज टू की कंबाइंड मेरिट होगी, उसके सापेक्ष आपका चयन किया जाएगा। आपको मैं बताना चाहूँगा जो आपका एग्ज़ाम होगा उसमें किसी प्रकार की कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी, तो आप उसमें सारे क्वेश्चन अटेंड कर सकते हैं। अगर कोई क्वेश्चन गलत होगा, अगर आपने अटेम्प्ट किया होगा तो आपको उसके पूरे नंबर मिलेंगे। आपका जो पेपर होगा वो एमसीक्यू टाइप होगा, मल्टी चॉइस क्वेश्चन टाइप होगा। तो जो लोग भी इसमें इंटरेस्टेड हैं वो इसमें apply कर सकते हैं। और इसमें जो एग्ज़ाम सेंटर्स हैं, आप फॉर्म फिल करते समय जो एग्ज़ाम सेंटर सेलेक्ट करेंगे उसमें थर्टी सेवन सिटीज़ जो हैं अपने यूपी की, उसमें आप इसका चयन कर सकते हैं। तो जो भी आपकी नियरेस्ट सिटी होगी उसमें आपका एग्ज़ाम सेंटर अलॉट कर दिया जाएगा, तो आप इसमें apply कर सकते हैं। आपको इस वीडियो से संबंधित अगर कोई भी प्रश्न हो, कोई भी सवाल हो तो आप हमारे पास कमेंट कर सकते हैं। वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कर लें जिससे कि आपको फर्दर नोटिफिकेशंस आगे चल के प्रोवाइड किए जा सकें। Thank you.